रातों रात आनन फानन में न्याय मंत्रालय ने भाजपा नेताओं को बचाने के लिए Justice S Murlidhar की दिल्ली हाईकोर्ट के न्यायाधीश के तौर से ही ट्रांसफर कर दी। पूरा देश अचंभित है, लेकिन मोदी शाह जी की सरकार दुर्भावना, कुत्सित सोच एवं निरंकुशता से ग्रस्त है। एक मजबूत व स्वतंत्र जुडिशरी न्यायपालिका इस देश की रीढ़ की हड्डी है। हमारे देश के इतिहास में देश की न्यायपालिका ने कई अवसरों पर इस देश के नागरिकों और देश के संविधान की रक्षा की है। यद्यपि ऐसा पहली बार हो रहा है कि कोई सरकार सत्ता के नशे में इतनी चूर हो कि वह इस देश के संविधान, इस देश की न्यायपालिका, इस देश के नागरिकों, उन सब के विश्वास को, विश्वास को कमजोर करती जा रही है। प्रधानमंत्री जी एवं माननीय अमित शाह जी, भारतवर्ष के लोग आपसे तीन सवाल पूछते हैं। पहला सवाल, क्या मोदी सरकार को यह डर था कि यदि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की स्वतंत्र और निष्पक्ष जांच हो जाएगी तो दिल्ली की हिंसा, आतंक, अफरा तफरी, मिली भगत और षड्यंत्र का पर्दाफाश हो जाएगा? सवाल नंबर दो, निष्पक्ष व प्रभावशाली न्याय सुनिश्चित किए जाने से रोकने के लिए आप कितने और जजों को ट्रांसफर कर देंगे? नंबर तीन, क्या आपके पास अपनी ही पार्टी के नेताओं द्वारा दिए गए विषैले बयानों को उचित ठहराने का कोई और रास्ता नहीं था, इसलिए आपने जस्टिस मुरलीधर को ही ट्रांसफर कर दिया, जिससे पुलिस को आपकी, जिन्होंने पुलिस को आपकी पार्टी के नेताओं की जांच का आदेश दिया था? भारतवर्ष के सब देशवासियों से हम याद दिलाना चाहेंगे कि भाजपा सरकार की न्यायपालिका पर अनर्थक दबाव डालने तथा बदला लेने का यह पहला मामला नहीं है। याद करिए कि गुजरात के दंगों में मोदी जी और अमित शाह जी के खिलाफ वकील रहे सुप्रीम कोर्ट के प्रसिद्ध जूरिस्ट श्री गोपाल सुब्रमण्यम की सीधे सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर नियुक्ति को मोदी सरकार ने रोक दिया था। इसके बावजूद कि सुप्रीम कोर्ट के कोलिजियम ने उन्हें सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने का निर्णय लिया था, उस निर्णय की भी परवाह मोदी जी और शाह जी ने नहीं की थी। याद रहे, जब उत्तराखंड में congress की सरकार को जबरदस्ती गिराने और राष्ट्रपति शासन लगाने का मामला उत्तराखंड की न्यायपालिका में गया और जस्टिस के एम जोसेफ की खंडपीठ ने मोदी सरकार के राष्ट्रपति शासन लगाने के निर्णय को खारिज कर दिया, तो उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट के कोलिजियम ने जस्टिस के एम जोसेफ को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की, बनाने का निर्णय लिया तो मोदी सरकार ने उसे रोक कर रखा। सुप्रीम कोर्ट के कोलिजियम को यह निर्णय शायद एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार दोहराना पड़ा, अगर मुझे सही याद है, और महीनों तक सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर नियुक्ति रोके रखी गई, क्योंकि उन्होंने शायद मोदी सरकार के राष्ट्रपति शासन लगाने के नाजायज निर्णय को खारिज किया था। मैं ये भी याद दिलाना चाहता हूं कि वो न्यायाधीश जस्टिस अखिल कुरैशी, जिन्होंने 2010 में अमित शाह जी को जेल भेजा था, उनकी सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम के द्वारा किए गए नियुक्ति के निर्णय को भी इसी प्रकार से मोदी सरकार ने रोक कर रखा था। मैं ये भी याद दिलाना चाहता हूं कि जब शेल कंपनियों का जो निर्णय दिल्ली हाई कोर्ट की आ, सीनियर जज जस्टिस गीता मित्तल ने जब कर दिया और जिससे मोदी सरकार शायद आहत हुई, तो उसके बाद उनका भी ट्रांसफर होकर वो जम्मू कश्मीर भेज दी गई थी। ये अकेला मामला नहीं, जस्टिस ताहिल रमानी का मामला हमने हाल में ही देखा। ऐसा लगता है कि एक सुनियोजित षड्यंत्र है, जहां जहां न्यायपालिका संविधान की रक्षा करेगी, जहां जहां न्यायपालिका सरकार पर अंकुश लगाएगी, जहां जहां न्यायपालिका नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करेगी, जहां जहां न्यायपालिका गलत फैसलों पर निर्णय देगी, तो न्यायपालिका के जजेस को भी अब मोदी सरकार बदले की भावना से या उनका तबादला करेगी या उनकी तरक्की और नियुक्तियों को रोक लेगी। दोस्तों, भाजपा सरकार एवं उसके नेता 2019 में अपनी चुनावी जीत के नशे में चूर हैं। उन्हें याद रखना चाहिए कि इस देश के नागरिकों ने उन्हें सेवा के लिए चुना है, शासन के लिए चुना है, ना कि जनता को डराने और धमकाने के लिए और लोगों को गुलाम बनाने के लिए। लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि भारत की न्यायपालिका केवल एक सिद्धांत का पालन करती है और वो सिद्धांत है सत्यमेव जयते। अंत में सदैव सत्य की विजय होती है। ये उन्हें जानना चाहिए सरकार को।